Hi friends, welcome to namikakitchen. आज इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ bamboo shoot को कैसे सारे साल के लिए प्रिजर्व किया जा सकता है उसकी रेसिपी शेयर करूंगी। Bamboo shoot एक ट्रेडिशनल फूड है नॉर्थ ईस्ट इंडिया का और यहाँ पर ये आराम से पाया जाता है और इसमें काफ़ी सारे मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ होते हैं। इसमें बहुत अधिक मात्रा में फाइबर, विटामिन, मिनरल, प्रोटीन और इसमें कैलोरी भी बहुत कम होता है, साथ साथ फैट भी कम होता है। नॉर्थ ईस्ट में अधिकतर लोग इसको जुलाई और अगस्त के महीने में पूरे साल के लिए प्रिजर्व करके रख देते हैं और इसको सब्ज़ी में या करी में डालकर खाते हैं और इसको सुखाकर भी इसको रख देते हैं, उसको भी सब्ज़ी में डालकर खा सकते हैं। ये वेट लॉस के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि इसमें बहुत अधिक मात्रा में फाइबर पाया जाता है और उतना ही कम इसमें कैलोरी पाया जाता है, तो इसलिए जब भी इसका सेवन करते हैं तो काफ़ी देर तक हमको भूख नहीं लगता है। ये हार्ट हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि ये Cholesterol लेवल को लो करके रखता है और इसमें पाया जाने वाला पोटेशियम ब्लड प्रेशर को भी रेगुलेट करके रखता है। ये गट हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है, ये एक प्रोबायोटिक के जैसे काम करता है, गुड बैक्टीरिया को प्रोड्यूस करता है। ये इसमें बहुत अधिक मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स पाया जाता है। माना जाता है कि एंटी एजिंग के लिए भी अच्छा है, एंटी फ्री रेडिकल प्रॉपर्टीज़ भी इसमें पाया जाता है। इसमें बहुत अधिक मात्रा में protein, amino acids, mineral, fibre, carbohydrates और लो फैट, इन सब गुणों के कारण ये एक बहुत ही रिच न्यूट्रिएंट फूड माना जाता है। तो ये देखिए, बातों बातों में मैंने इसको अच्छे से काट भी लिया था, लेकिन अभी भी आप देख सकते हैं ऊपर का जो ब्राउन ब्राउन जो एरिया है उसको अच्छे से पूरा चाकू से हमको काट के साफ़ करना है, नहीं तो बाद में ये कड़वा भी हो जाएगा। और जो bamboo shoot है जो हम एक साल तक इसको हमको प्रिजर्व करना है तो इसको अच्छे से साफ़ करना ज़रूरी है और एकदम ये साफ़ सफ़ेद रहे, इसीलिए इसका पूरा जितना बाहर का एरिया है, बाहर का अंश है, उसको हमको काट कर फेंकना है। और नीचे का जो सख्त पोर्शन है ये बहुत ज़्यादा टाइट हो चुका था, इसलिए मैं थोड़ा-थोड़ा करके इसको काट रही थी कि जितना टाइट पोर्शन है उसको हमको फेंक देना, नहीं तो ये पूरा कड़वा हो जाएगा। तो ये बात हमेशा याद रखिएगा, अगर आपको कभी भी bamboo shoot साफ़ करना है तो इसको पहले नीचे का जितना भी हार्ड पोर्शन है ना उसको हमको काट देना है। ऐसा नहीं कि इसको भी डाल देती हूँ करके, ऐसा नहीं। तो उसको अच्छे से मैंने धो लिया, धोने के बाद अब हम इसको कद्दूकस करेंगे। ये देखिए, और जो सॉफ्ट एरिया है ना वहाँ से कद्दूकस करना शुरू कीजिएगा आप। तो मैं भी इसको ऐसे कद्दूकस कर रही हूँ और इस, इसके बाद फिर इसको हम एक बॉटल में स्टोर करके रखेंगे और उसके बाद फिर इसका आप अचार बनाइए, इसको आप ऐसे ही प्रिजर्व करके रखिए या आप सुखा कर रखिए, किसी भी तरह से खा सकते हैं। ये देखिए, ये भी इतना काटने के बाद ये भी पूरा टाइट हिस्सा था, इसलिए मैं इसको और नहीं डालूंगी, इसको फेंक दूंगी। हाथों की सहायता से थोड़ा सा इसको अच्छे से हम दबा लेंगे, निचोड़ लेंगे और पानी को नहीं फेंकना है। अब हम क्या करेंगे, साफ़ सूखे बॉटल में इसको हम स्टोर करके रख देंगे और ना इसमें नमक डालेंगे ना इसमें कुछ डालेंगे, बस ऐसे ही इसको दस पंद्रह दिन तक रख देंगे और ये फर्मेंटेशन हो जाएगा। उसके बाद इसमें आप इसका अचार बनाइए या इसका आप जैसे भी जिस रूप में भी इसको आप खा सकते हैं, सब्जी में डालकर भी खा सकते हैं, इसको अक्सर लोग नॉनवेज में डालकर भी खाते हैं। तो आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो subscribe भी ज़रूर कीजिएगा। बॉटल में डालने के बाद अच्छे से एक टिश्यू पेपर से इसको चारों तरफ से पोंछ लीजिएगा और अच्छे से ढक्कन लगाकर छोड़ दीजिएगा।
बिल्कुल भी काला नहीं होगा, साल भर ये अच्छे से चलेगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद मेरे इस वीडियो को देखने के लिए।